By changing the order of integration, the integral, this double integral, uh, constant limits are from 0 to 1 and variable limits, uh, are from 1 to e raised to the power x, fxy dy dx can be expressed as. तो यहाँ पर आपको लिखा गया है by changing the order of integration. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर dy है और ये dx है, आ, जो लिमिट है उसमें x इन्वॉल्व है यहाँ पर e raised to the power x। तो यानी कि जो फर्स्ट में इंटीग्रेट किया गया है वो y के रेस्पेक्ट में किया गया है, देन x के रेस्पेक्ट में। तो जब हम ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन चेंज करेंगे तो पहले x के रेस्पेक्ट में करेंगे फिर y के रेस्पेक्ट में करेंगे। तो जब हम ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन चेंज करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि सिर्फ हम dy और dx को आपस में बस इंटरचेंज कर दें और हमारा ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन चेंज हो गया। ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन चेंज करने के लिए आ, जो है हमें जिस डोमेन पर इसको इंटीग्रेट कराना है उसकी लिमिट्स यानी का उसके उसका डोमेन ऑफ इंटीग्रेशन हमें पता होना चाहिए। तो यहाँ पर जो y की लिमिट्स हैं y equal to zero, y equal to one दे रखा है और y equal to e raise to the power x। तो सबसे पहले हम e raise to the power x का ग्राफ देख ले, देख लेते हैं वो किस तरह का होता है। तो e raise to the power x का जो ग्राफ है वो आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलता है जैसे कि यहाँ पर है। तो अगर ये y equal to e raise to the power x का ग्राफ है और y equal to one, तो वो कुछ यहाँ पर आप ऐसे देख सकते हैं कि वो आपका इस तरह से एक लाइन जाएगा। जरूरी नहीं ये पॉइंट जो है वो सेम इंटरसेक्शन हो, ये बस मैंने ऐसे ही बना दिया, मतलब कुछ इस तरह से y equal to one line होगी, y equal to one और y equal to e raise to the power x, ये तो दे ही रखा है। नेक्स्ट जो हमें यहाँ पर दिया है वो ये दिया गया है कि x की जो लिमिट है वो जीरो से वन तक वेरी कर रही है, तो हम इसको भी देख लेते हैं। तो x जीरो से वन तक वेरी कर रही है, इसका मीनिंग है कि यहाँ पर x equal to zero line और x equal to one, तो x equal to one suppose करो हमारा ये है, तो आपको जो रीजन ऑफ इंटीग्रेशन है वो ये है आपका जो मैंने यहाँ पर शेड किया है। तो अगर आपको ये जो दिया था expression d y d x, अगर इसका ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन चेंज करना है तो अब, अब जो वो है वो इस तरह से होगा डी एक्स डी वाई। तो यहाँ पर x की जो वेरिएबल लिमिट होंगी वो आएगी और यहाँ y की कांस्टेंट, y कांस्टेंट लिमिट्स आएगी यहाँ पर y की। तो देख लेते, देख लेते हैं अब हम अगर हम इसको लेते हैं तो कैसे करेंगे अब, तो यहाँ पर सबसे पहले जो अभी तक हमने ग्राफ, तो x की वेरिएबल लिमिट लेने का मीनिंग है कि x कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, तो x इस लाइन से इस लाइन तक वेरी करेगा। तो यहाँ पर y equal to e raise to the power x है, अगर हम ln ले लें तो ln y equal to x, तो यानी कि x की हमें ये जो है लोअर लिमिट होगी और अपर लिमिट क्या होगी ये हमें देखना है। तो ये जो लाइन है, ये वाली जो लाइन है वो लाइन है x इक्वल टू वन। तो अगर मैं यहाँ पर x इक्वल टू वन पुट कर देता हूँ तो y इक्वल टू ई हो जाएगा। तो ये हमें अब पता चल जाता है। तो ये x इक्वल टू वन था, तो हमें आ, तो ये हो गया x इक्वल टू वन। ओके, अब हमें y की लिमिट चाहिए, यानी कि x की जो लिमिट थी, लिमिट है, जो न्यू लिमिट है वो क्या होगा, इसकी लोअर लिमिट होगी ln y और जो अपर होगी x की वो x इक्वल टू वन होगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और जो y की कांस्टेंट लिमिट है वो कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगी, इस लाइन से, जो ये लाइन है y इक्वल टू वन से और up to point of intersection. यहाँ पर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हम देख लेते हैं, जहाँ x इक्वल टू वन रखा है तो y इक्वल टू ई हो जाएगा। तो जो y की लिमिट है लोअर लिमिट हो जाएगी वन और जो अपर लिमिट है जो कि यहाँ से मैंने आपको बताया वो ये हो जाएगी e। तो अब हमें मिल गया है, तो dy upon sorry d x d y लिखना है, तो सिर्फ लिमिट पुट करेंगे, y की कांस्टेंट लिमिट जो है वन से e तक और x की वेरिएबल लिमिट जो वेरी कर रही है ln y से वन, और यहाँ पर जो फंक्शन था जिसको हमें इंटीग्रेट कराना था over this region f x y d x d y. अब ये हमारा ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन हमने चेंज कर दिया। तो अब हम देख ले, देख लेते हैं कि हमारा जो हमने ये चेंज किया है ये किससे मैच कर रहा है। तो आप देखिए यहाँ पर जो डी ऑप्शन यहाँ पर दिया है, तो x जो वेरी कर रहा है ln y से, यानी कि नेचुरल लॉग से वन तक कर रहा है, और जो y है वो वन से ई तक कर रहा है, यानी कि इसका जो ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है वो आपका डी है। करेक्ट ऑप्शन इज डी, और ये सिंगल होगा, सिंगल करेक्ट ऑप्शन, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते देख सकते हैं कि कोई भी जो x की लोअर लिमिट है यहाँ पर वन है, यहाँ पर भी वन है, यहाँ पर वन है, लोअर लिमिट जबकि क्या है x की एल एन वाई, यानी कि नेचुरल लॉग ऑफ वाई।